हेलो दोस्तो, welcome to my channel दोस्तो आज का इस वीडियो में जीयोटास में कैसे आकाउन किरेट करना है और क्योज से कमपिरेट कैसे करना है पूरा डीटेल्स में step by step आप लोगों देखाने बला हूं अगर आप जीयोटास में आकाउन किरेट करते हैं तो आप चीयोज से कमपिरेट करते हैं तो आपको एक सरोबीया का फरी में बिट्कॉइन मिलेगा दोस्तो, जीयोटास एक क्रिटो कायन सी एक्सेंज है यहां आप टेडिंग कर सकते हैं क्रिप्टो में और बाई और सेल भी कर सकते हैं दोस्तों अगर आप Geotas use करेंगे तो आपको बहुत सारी शुविदा भी मिल जाएंगे Geotas में आप Instant Video कर सकते हैं और Instant Depository भी कर सकते हैं दोस्तों, Geotas में PTP का भी शुविदा मिल जाएंगे INA to Crypto, Q2 to INAर आप Exchange कर सकते हैं शिरिफ 5 मिनिट का अंदर दोस्तो अगर कोई भी पॉब्लम होती है तो आप customer care से बात कर सकते हैं customer care से आप 8 language बात कर सकते हैं जैसे के हिंदी, बेंगली, और भी इंगलीज, माराथी, गुजराथी और भी सारा language आप देख सकते हैं दोस्तो बीना कोई परिशाने के आप यहां से आप trading कर सकते हैं buy और sale कर सकते हैं क्रिप्टो में तो दोस्तो चले वीडियो शुरू करते हैं आप लोगों देखाते हैं कैसे account create करना है और क्यों सी complete कैसे करना है साथ ही में एक सुरूवय का जो bitcoin है वो फिर ही में कैसे मिलेगा वो भी आप लोगों को देखाएंगे जीओटास में account बनाने के लिए सबसे पहले आपको जीओटास application इनिस्ट्राल करना होगा इसका link हम description में दे देंगे नहीं तो आप फिलेश्टर में जाकर भी इस application को इनिस्ट्राल कर सकते हैं application इनिस्ट्राल हो जाने का बाद इसको open करें इसको जैसे ही open करेंगे इस तरह का interface आपको दिखेगा इस page में आने के बाद आपको right side में एक profile का option मिलेगा इस profile का option पे आपको click कर लेना है profile पे click करते ही इस तरह का page open होगा यहाँ पे आप देख पाएंगे last में login and register का एक option है login and register पे आपको click कर लेना है login and register पे जैसे ही click करेंगे यहाँ पे login का page open हो जाएगा नीचे आपको मिलेगा फिरी register का एक option फिर इस रेजिस्टर पर आपको किलिक कर लेना है फिर इस रेजिस्टर पर जैसे ही किलिक करेंगे create account का एक page open हो जाएगा इस पज में आपको इस रेजिस्टर करना होगा उपर में first name, उसके लास्ट नेम उसके आपको अपना email id देना है फिर password डालना है फिर आपका जो mobile number है यहाँ पर देना है नीचे referral code के option है यहाँ पर आप referral code देश सकते हैं आपको इस screen में देखाई देगा पूरा details फिल हो जाने का बाद नीचे register का option है रेजिस्टर पर किलिक करें रेजिस्टर पर जैसे ही किलिक करेंगे आपका यहाँ पर रेजिस्टर हो जाएगा फिर आपका email id पर एक mail जाएगा उस mail पर एक link रहेगा उस link को आपको activate कर लेना है link activate करने के बाद फिर से आपको login page में चल जाना है login page में आप अपना email id और password देकर sign in कर लेना है फिर आपको यहाँ पर आपना mobile number register कर लेना है नीचे subbit का option है subbit पर किलिक करें subbit में जैसे किलिक करेंगे आपका mobile number पर एक OTP जाएगा उस OTP यहाँ पर एंटर कर लेना है mobile number रेजिस्टर करने के बाद QIC का page यहाँ पर open हो जाएगा यहाँ पर आपको QIC कर लेना है QIC करने से पहले आपको जो एक सी रूपय का bitcoin फिरी मिलेगा ओक ऐसे लेना है ओभी आप लोगों को देखाते हैं इस page में आप देख पाएंगे do you have a promo code किलिक हैर आपको यहाँ पर किलिक कर लेना है उसके बाद promo code का page open होगा यहाँ पर आपको एंटर कर लेना है BTC 100 आपको BTC 100 apply कर लेना है देख पार हैं यहाँ पर मुझे 100 रुबिच का BTC coin bitcoin मिल गया यहाँ पर OK पर किलिक कर लेना है फिर back चलना है QIC का page में QIC करने के लिए सबसे पहले आपको आपका pen card का photo upload कर लेना है उसका नीचे pen card number और pen card में जो name है आपका यहाँ पर डालना है पर नीचे date of verse भी दे लेना है नीचे आपको एंटरेस प्रूप का एक option मिलेगा यहाँ ता आप आधर से रेट करें फिर आधर का front page और back page का photo upload करें अगर आपके पास आधर काड नहीं है तो आप दूसरा option चूच कर सकते हैं पूरा details फील हो जाने का बाद नीचे subbit का option है subbit पे click करें subbit पर जैसे ही click करेंगे next page यहाँ पे open हो जाईगा इस page में आपको आपको आपना bank account details एंटर कर लेना है सबसे उपर में account hold on name उसने जाए पे सी code फिर account number confirm account number यहाँ पे है UP अगर आपका UP है तो यहाँ पे UP भी देख सकते हैं फिर नीचे देख पार यह account type का option है saving या current है यहाँ पे ओच सेलेट कर ले फिर नीचे submit का option है submit पे click करे submit पे जैसे click करेंगे आपका account open के लिए जो आपका request है request submit हो जाएगा आपको यहाँ पे दो या चार घंटा आपको wait कर लेना है maximum आपको 24 hours तक wait कर लेना है अगर आपका account में कोई भी problem हो रहा है क्या उसी करने के लिए अगर आपका इस तरह का problem आ रहा है आपका primary bank account यहाँ पे verify नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है आपको customer support में जाना है और आपको chat कर लेना है आपको बोलना है मेरा primary जो bank account है वो verify हुआ नहीं है इसलिए मेरा account अभी तरह KYC complete हुआ नहीं है KYC complete हो जाने के बाद आप जाब login करेंगे email IDR password देकर आपको सबसे पहले MPIN सेट करने बोलेगा यहाँ पे 4 digit का MPIN आप सेट करें re-enter MPIN दे फिर आप Geotas में login हो जाएंगे यहाँ पे आप देख पाएंगे आपने जो भी पर्मोकर्टर यूज किये थे यहाँ पे आपको 100 हो जाए गया यहाँ पे आप देख पारे 98.62 रूपीद यहाँ पे मुझे मिला है कियाँ से complete हो जाने का बाद आप यहाँ पे टेडिंग कर सकते हैं किर्टो बाई और सेल कर सकते हैं तो दोस्तो इस तरह से आप Geotas में आपकाउन की रेट कर सकते हैं और कियो इसी complete कर सकते हैं उम्मिद करते हैं दोस्तो वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कियें तो चैनल के जरूर सब्सक्राइब करें